नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल GOV News में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी अब तक की सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें। तो दोस्तों, वीडियो को बिना भगाए हुए अंत तक पूरा देखिए और दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जम्मू कश्मीर में मोदी सरकार का बड़ा दाव, 35 ए पर चर्चा के बीच चुनाव की दस्तक। जी हां दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार ने बुधवार को जम्मू कश्मीर में भी 10% सवर्ण आरक्षण का बिल कैबिनेट से पारित कर दिया है। सरकार ने यह दाव ऐसे वक्त पर चला है जब जम्मू कश्मीर में चुनाव की सुगबुगाहट चल रही है। जम्मू कश्मीर में BJP नेताओं ने मंगलवार को ही दिल्ली में पार्टी नेतृत्व की मुलाकात की है। इस बीच अनुच्छेद 35 ए को लेकर के जहां जम्मू कश्मीर की पार्टियां परेशान है, वहीं BJP इसे भुलाने में जुटी हुई है। दूसरी ओर BJP के अविनाश राय खन्ना, जो कि जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए प्रभारी बनाए गए हैं। सरकार और BJP की यह चुनावी तैयारी है, जो दूसरी ओर कश्मीरी पार्टियों के नेता अनुच्छेद 35 ए के मसले पर तनाव लेकर के आ रही है। पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने आज दक्षिण कश्मीर में घूम घूमकर सभी दलों के कार्यकर्ताओं से 35 ए पर एकजुट होने की अपील की है। मंगलवार को महबूबा ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला से भी इस बात पर बातचीत की है। फारूक अब्दुल्ला इस मसले पर सर्वदलीय बैठक बुलाने वाले हैं। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक साफ कर चुके हैं कि 35 ए को लेकर के अभी तक कोई चर्चा नहीं हुई है। वैसे सत्यपाल मलिक जहां अफवाहों पर ध्यान न देने की अपील कर रहे हैं, वहीं वह यह भी कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में आजादी का ख्वाब पालने वाले पाकिस्तान चले जाएं। आपको बता दें कि फिलहाल जम्मू कश्मीर में आतंकवाद और अलगाववादियों के खिलाफ कड़े संदेश दिए जा रहे हैं। तो राज्य में आगामी विधानसभा चुनाव में सुगबुगाहट के बीच आर्टिकल 35 ए के मुद्दे को भुलाने की कोशिश हो रही है। हाल ही में जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों की तादाद बढ़ाने के केंद्रीय गृह मंत्री ने फैसले को अभी तक अफवाह से जोड़ दिया है कि जम्मू कश्मीर में कुछ बड़ा होने वाला है, लेकिन कश्मीर में जो बड़ा हो रहा है वो आर्टिकल 35 ए को हटाने जैसा कदम नहीं है, बल्कि चुनाव को लेकर के सरकार और BJP की तैयारियां हैं। केंद्रीय कैबिनेट ने जम्मू कश्मीर के रिजर्वेशन यानी संशोधन बिल 2019 में मंजूरी दे दी है, जिसमें से वहां गरीब सवर्णों को 10% आरक्षण का रास्ता साफ हो गया है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर रहने वालों लोगों को भी 3% आरक्षण का बिल loksabha में पास हो चुका है। मंगलवार को BJP ने अपनी जहां कई इकाई के नेताओं को बुलाकर के राज्य पर चुनावी मूड भापा है, वहीं BJP कश्मीर में एक रिकॉर्ड लगभग 1 लाख सदस्य भी वहां बना चुकी है। इसी बीच जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला 113 करोड़ रुपए के जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन घोटाले में लगातार घिरे हुए हैं। बुधवार को ईडी ने उनसे पूछताछ की है। BJP फारूक इस पर आरोपियों पर राजनीतिक फायदा उठाने की ताक में है। बहरहाल इस सब के बीच जम्मू कश्मीर में चुनावी सरगर्मियां तेज होती जा रही है, जहां निर्वाचन आयोग ने सभी जिला निर्वाचन अफसरों के साथ तैयारियां का जायजा ले लिया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने अपनी कवायद को धारा देते हुए अविनाश राय खन्ना को जम्मू कश्मीर के चुनाव प्रभारी के रूप में नियुक्त कर दिया है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि तीन तलाक बिल विपक्ष पर भड़के ओवैसी, पूछा मुसलमानों के हितैषी बताए कल कहां थे। जी हां दोस्तों, तीन तलाक बिल rajya sabha में भी पास हो चुका है, यानी इसके कानून बनने का रास्ता पूरी तरीके से साफ हो गया है। rajya sabha में बिल पर वोटिंग के दौरान विपक्ष की एकता का सेंध लगाती हुई नजर, जिस पर से कोई सवाल खड़े हो रहा है, उसमें से एआईएमआईएम प्रमुख और हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने भी विपक्ष पार्टियों पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि वैसे तो यह दल मुसलमानों के हितैषी बताते हैं, लेकिन इन्हें जवाब देना चाहिए कि वे लोग कल कहां थे। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि बड़े-बड़े दल समाजवादी पार्टी, बसपा मुसलमानों के हितैषी बताते हैं, लेकिन वोटिंग के दौरान इनके सांसद भी गायब हो गए हैं। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि इन सभी दलों को बताना चाहिए कि वोटिंग के वक्त इससे सांसद कहां गायब हो गए थे। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड वाले सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले पर विरोध करेंगे। कांग्रेस की ओर से व्हिप जारी करते समय न मिल पाने पर ओवैसी ने कहा है कि आखिर व्हिप जारी करने के आखिरी कितना समय लगता है, फिर भी ये उतना अंदरूनी मामला है। उन्होंने कहा है कि अगर गुलाम नबी आजाद ऐसी बात करते हैं तो यह चौंकाने वाली बात है। आजकल तो फोन पर ही व्हिप जारी हो जा रहा है। गौरतलब है कि rajya sabha में जब मंगलवार को तीन तलाक बिल पर वोटिंग हो रही थी तो कई दलों के नेता और सांसद सदन से गायब थे। इसी पर फायदा सरकार को मिला है और आसानी से तीन तलाक बिल पास हो चुका है। तीन तलाक बिल के पक्ष में निन्यानवे और विपक्ष में चौरासी वोट पड़े थे। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि कांग्रेस हुई बेहाल, BJP मालामाल, बाईस फीसदी बढ़ी संपत्ति। जी हां दोस्तों, पिछले एक साल में भारतीय जनता पार्टी की संपत्ति में करीबन बाईस फीसदी का इजाफा हुआ है, जबकि इसी दौरान देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस की संपत्ति में करीबन पंद्रह फीसदी की कमी आई है। देश की सात राष्ट्रीय पार्टियां, जिसमें से BJP, Congress, NCP, BSP, CPI, CPM और तृणमूल के अपनी संपत्ति देनेदारियों और नगद रकम का लेखा जोखा चुनाव आयोग को सौंप दिया गया है। नेताओं का नजर रखने वाले एनजीओ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म ने साल 2016-17 और 17-18 में आंकड़ों का विश्लेषण किया है। इसमें से एनडीए की ओर से जारी बयान में कहा गया है, कई राष्ट्रीय पार्टियों ने चुनाव आयोग को दिए बैलेंस शीट यानी कि बही खाता में कई गाइडलाइनों की अनदेखी की है। साल 2017 और 18 में सात राष्ट्रीय पार्टियों की औसतन संपत्ति करीबन चार सौ पैंसठ दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए थी, जो साल 2017 और 18 में बढ़कर के चार सौ तिरानवे दशमलव आठ एक करोड़ रुपए हो गई। और साल 2016-17 में BJP को जहां एक हजार दो सौ तेरह दशमलव एक तीन करोड़ की संपत्ति की घोषणा की गई थी, जो साल 2017 और 18 में बढ़कर के एक हजार चार सौ दशमलव तीन पांच करोड़ रुपए हो गई है। पार्टी की संपत्ति में करीबन बाईस दशमलव दो सात फीसदी का इजाफा हुआ है। कांग्रेस और एनसीपी सिर्फ दो ऐसी राष्ट्रीय पार्टियां हैं जिनकी संपत्ति इस दौरान घट गई है और साल 2016-17 और 17-18 के बीच जहां कांग्रेस की संपत्ति करीबन पंद्रह दशमलव दो छह प्रतिशत घटी है।